Hello Friends, good morning. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी। आज संडे है और सुबह के बज गए हैं साढ़े पाँच। जैसा आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि साढ़े पाँच तो बज गए हैं, लेकिन अभी भी बहुत अंधेरा है। सूरज देवता बिल्कुल अभी निकले नहीं हैं। स्पेशली जिस दिन क्लाउडी वेदर होता है उस दिन तो सूरज देवता के दर्शन होते ही नहीं हैं। तो चलिए आज संडे की शुरुआत करते हैं। Breakfast, Lunch और Dinner की कुकिंग का आपको दिखाते हैं और देखते हैं कि हमारा संडे कैसे स्पेंड होता है। तो आ गई हूँ मैं किचन में Breakfast बनाने के लिए। फ्रेंड्स, संडे के दिन में मैं फिक्स Breakfast रखती हूँ। हम लोग अक्सर फ्रेंच टोस्ट ही संडे को खाते हैं। ये काफ़ी इजी होता है बनाने में और बहुत आसानी से बन भी जाता है। ब्रेड थोड़ी सी बड़ी थी इसलिए मैंने इसके चार पीसेस कर लिए थे और अब एक कटोरी में मैंने इस तरीके से अंडे को फेंट लिया है और इसके अंदर अपने स्वाद अनुसार मैं नमक और सिर्फ लाल मिर्ची, ये दो ही चीज़ें का मैं फ्रेंच टोस्ट बनाती हूँ। आप अगर चाहें तो फ्रेंड्स इसके अंदर थोड़ा सा मेपल सिरप या हनी भी डाल सकते हैं, उसका भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब इस तरीके से मैं तवे के ऊपर घी लगाऊंगी और मैं ये मैंने जो ब्रेड को अंडे में डिप किया था उसे मैं डाल दूंगी और इसे दोनों बाजू से मैं सेक लूँगी। फ्रेंड्स, ये मेरा फिक्स Breakfast है क्योंकि बनने में सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं, क्योंकि संडे को और भी चीज़ें होती हैं करने के लिए, तो ये फटाफट से यमी सा Breakfast बनकर रेडी हो जाता है। Breakfast के ख़त्म होते ही मैं Lunch की भी तैयारी करना स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स भले ही जो Breakfast है वो मैं सिंपल ब्रेड ऑमलेट या ब्रेड फ्रेंच टोस्ट का रखती हूँ, लेकिन Lunch तो मैं इलेबरेट ही बनाती हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ वड़ा सांभर और चटनी। यहाँ पर मैंने सांभर बनने के लिए रख दिया है। बहुत सिंपल तरीके से आसानी से मैं आज सांभर बना रही हूँ। फ्रेंड्स, ये सांभर की रेसिपी मैंने मेरे दूसरे चैनल रजनी की रसोई से उसमें अपलोड की हुई है। अगर आप चाहें तो आप उसके ऊपर फुल रेसिपी देख सकते हैं। साथ ही साथ मैं यहाँ पर वड़े भी तलना स्टार्ट कर दिया है और ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से मैं ये वड़े तल रही हूँ और कितने अच्छे से, जैसा आप देख सकते हैं, मैंने लाइन से ये वड़े यहाँ पर लगा दिए हैं और ये मेरा संडे का यमी यमी वड़ा सांभर और चटनी बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, वैसे मैंने वड़े की भी रेसिपी अपलोड की हुई है, आप वो भी चेक कर सकते हैं।
हाँ जी दोस्तों, तो अब बज गए हैं शाम के सात और मैं आ गई हूँ किचन में। मैं थोड़ा सा बाहर घूमने चली गई थी क्योंकि इतना हेवी खाना खाया था दोपहर को कि अगर घर पे रहती तो फिर ज़रूर सो जाती थी। तो अब मैं सोच रही हूँ क्या करूँ, खाने की भूख तो है नहीं लेकिन कुछ तो खाना पड़ेगा, वरना मुझे रात को, आधी रात को भूख लगेगी। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है मसाला खिचड़ी बनाने का। तो चलिए अब मैं वही बना लेती हूँ।
यहाँ पर मैंने चावल और मूंग की दाल इक्वल क्वांटिटी में भिगोकर रख दी थी करीबन 15 से 20 मिनट के लिए। इसे अच्छे से मैं धो लेती हूँ।
अब मैं सारी सब्जियाँ काटना स्टार्ट कर दूँगी। यहाँ पर मैं प्याज काट रही हूँ। सब्जियों को फ्रेंड्स मैं रफ़ ही चॉप करूँगी। इस तरीके से लंबे लंबे प्याज मैंने कट कर दिया है। साथ ही साथ मैं टमाटर भी लूँगी, इसे भी मैंने कट कर दिया है। इसके अलावा आप खिचड़ी में जो सब्जियाँ डालना चाहें वो आप डाल सकते हैं। सभी चीज़ों का स्वाद तो बहुत अच्छा आ जाता है और जितनी सब्जियाँ आप डालेंगे उतनी ज़्यादा हमारी खिचड़ी टेस्टी बनती है। तो मैंने साथ ही साथ गोभी भी ले ली है और यहाँ पर मैंने गाजर ली है, वो भी ले ली है। आज मेरे पास बीन्स अवेलेबल नहीं थी तो मैंने वो नहीं डाली है, लेकिन उसका भी स्वाद बहुत अच्छा आ जाता है। अब गैस के ऊपर मैं एक प्रेशर कुकर ले लूँगी। इसके अंदर मैं थोड़ा सा तेल डालकर इसके अंदर मैं थोड़ा सा जीरा डाल दूँगी। जीरा जैसे ही क्रैकल हो जाएगा फ्रेंड्स, मैं इसके अंदर सारी सब्जियां डाल दूंगी जितनी मैंने ली थी। सब्जियों को मैं बस हल्का सा सौते करूंगी, हमें इसे पकाना नहीं है क्योंकि जब खिचड़ी बनती है, जब ये प्रेशर कुक होती है तो सारी सब्जियां एकदम अच्छे से गल ही जाती हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर मुझे याद आया कि मेरे पास मटर पड़े थे फ्रोज़न वाले, तो मैंने वो डाल दिए। कुछ थोड़े से बेसिक वाले मैं इसके अंदर मसाले डाल दूंगी। खिचड़ी के अंदर तो कुछ ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो वही नमक, हल्दी, लाल मिर्ची मैंने इसके अंदर डाल दी है। फिर फ्रेंड्स मैंने थोड़े सा फ्लेवर आने के लिए इसके अंदर सांभर मसाले का पाउडर डाला है। कभी-कभी फ्रेंड्स मैं सांभर मसाला डाल देती हूँ, कभी-कभी मैं गरम मसाला डाल देती हूँ, कभी-कभी मैं पाव भाजी मसाला डाल देती हूँ, तो अलग-अलग फ्लेवर आ जाता है हमारी मसाला खिचड़ी के अंदर। अब इसके अंदर मैं वो जो मैंने चावल और दाल भिगो कर रखी थी वो डाल दूंगी। थोड़ा सा पानी मैं डालूंगी। वैसे खिचड़ी के अंदर फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा पानी डलता है तभी खिचड़ी अच्छी बनती है, लेकिन मेरे घर पे ऐसे एकदम पतली पतली खिचड़ी नहीं अच्छी लगती। हम लोग ऑलमोस्ट पुलाव के जैसी ही खिचड़ी खाना पसंद करते हैं। तो वो मैं डालकर इसे दो विसल दे दूँगी। और दो विसल के बाद ये देखिए फ्रेंड्स, जैसा आप देख सकते हो और जैसा मैंने आपसे कहा कि मेरे घर पे हम पुलाव जैसी ही खिचड़ी खाना पसंद करते हैं, हम लोग एकदम मैश की हुई खिचड़ी नहीं खाते हैं। तो ये मेरी खिचड़ी बनकर तैयार हो गई है। गरम गरम खिचड़ी को हम मैं ऊपर थोड़ा सा घी डाल दूँगी, एकदम अच्छा सा स्वाद आ जाएगा। अब मैं इसे प्लेट में सर्व कर दूंगी दही के साथ और थोड़े अचार के साथ। वो कहते हैं ना, खिचड़ी के तो चार यार होते हैं, दही, अचार और पापड़। तो मैंने पापड़ तो नहीं लिया, लेकिन
तो चलिए दोस्तों, अपने इस मज़ेदार खाने के साथ मैं आज का ये मेरा संडे स्पेशल ब्लॉग यहीं पर ख़त्म करती हूँ। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपका आने वाला हफ्ता बहुत ही अच्छा जाए, आप लोग बहुत ही प्रोडक्टिव अपने वीक को ले। मैं आपसे बहुत ही जल्द मिलूंगी अपने एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए stay tuned for many more blogs.